भाई और बैनों, हमारी सरकार MP में आधुनिक इंफ्रास्टेक्टर पर भी उतना ही ध्यान दे रही है। कॉंग्रेस सरकार के दस वर्षों में MP को रेलिवे के विकास के लिए जितना पैसा मिला, आज हम उसे 24 गुना जादा पैसा MP के लिए बेज रहे हैं, 24 गुना जादा। आज भी मैंने करीब साड़े 3,000 करोड रुप्य की रेल परियोजनाओं का लोकारपन किया है। साड़े 3,000 करोड रुप्य की लागत के नेशनल हाइवेज का भी आज लोकारपन हुआ है। आप सोचिए, आज एक एक सेक्टर में MP के विकास के लिए हम इतना जादा पैसा बेज रहे हैं। वो कौन से इलाके थे? जहां रेल की, सडक की, बिजली की, रोजगार की सुविदाय नहीं पहुंचती थी। इन में से अधिकांस, जन जातिय और ग्रामिण इलाके ही थे। क्योंकि कॉंग्रेस को आपके गाउं की नहीं, उनको तो अपने महलों की चिंता थी। कॉंग्रेस ने इन इलाकों की जो उपेक्षा किये, उनके बनाए गड़े भरने के लिए आज हम पूरी महनत से काम कर रहे हैं। इसलिए कॉंग्रेस के लोकल नेता भी अपने आला कमान से कहने लगे हैं। कि हम मोदी के खिलाब वोट मांगने जाएं, तो किस मुह से जाएं। उन बेचारों की मुसीबत तो है। जो नेता अब पार्टी में थोड़े बहुत बचे हैं, उनमें भी कोई अब जिम्मेदारी उठाना नहीं चाहता है। सुना है कि इन दिनों मद्द प्रदेश कॉंग्रेस में अंदर खाने खुब भगदर भी बची हुई है। जनता की उपेक्षा करने वालों का यही हस्र होता है। कॉंग्रेस अब अपने पांपों के दलजल में फस चुकी है। वो उससे निकलने की जितनी कोशिश करेगी उतना ही और धसेगी। साथियों, आज इस आउसर पर मुझे आपको कॉंग्रेस की साजीसों से भी आगहा करना है। अपनी हार सामने देखकर कॉंग्रेस और उसके साथ ही अब अपने आखरी दाओं पेज इस्तिमाल करने में लग गए है। कॉंग्रेस और उसके दोस्तों की दो ही ताकत है। जब ये सत्ता में रहते हैं तब लूटते हैं। जब सत्ता से बहार जाते हैं तो लोगों को लड़वाते हैं। यानि लूट और फूट यही कॉंग्रेस की ऑक्सिजन है। इनको बंद करते ही कॉंग्रेस पार्टी का सियासी दम तूटने लग जाता है। ज्यादा तर राज्यों में सरकार से बेदखल करके जनता जनारदन ने इनकी लूट के रास्ते बंद कर दिये हैं। अब ये वापस कुर्सी पाने के लिए जाती के नाम पर बाशा के नाम पर इलाके के नाम पर तूट करवाने में फूट करवाने में लगे हुए हैं। लेकिन देश इनकी हरकते देख रहा है। देश इनके मन सुबे सबल नहीं होने देगा। साथ क्यों कॉंग्रेस के भीतर आदिवासी समाज के लिए नफरत कूट कूट करके बरी पड़ी है। ये लोग आदिवासी समाज के वोट मांगने तो आपके पास आते हैं। लेकिन जब आदिवासी समाज से पहली बार एक महिला राष्ट पती का चुनाव लड़ती है। तो कॉंग्रेस उन्हें रोकने के लिए उन्हें हराने के लिए दिवार बनकर खड़ी हो जाती है। देश को कॉंग्रेस की वो कर्तूत याद है। चुनाव आने पर ये लोग बड़ी-बड़ी गोशनाय तो करते हैं। लेकिन मोदी जब हर गरीब के लिए दलीद, पिछडा, आदिवासी के लिए पक्के घर बनवाता है। तो ये मोदी को गालिया देते हैं। मद्य प्रदेश में डबल इंजीन सरकार ने करीब 45 लाग परिवारों को पक्का घर दिया है। 65 लाग से ज्यादा परिवारों को पानी के लिए नल के कनेक्शन मिले हैं। बीच में जितने दिन इनकी सरकार रही। इन्होंने गरीबों तक ये लाग पहुंचाने से रोकने के लिए हर संभव कोशिश की थी। MP के लोग उनके वो पाप भूले नहीं है। तालवाडा बांध परियोजरा के पूरा होने के बाद जाबवा, रतलाम और धार के हजारों गावों को पानी पहुंचेगा। इन कामों के लिए इस छेत्र के लोगों को, यहां के मेरे आदिवासी भाई बैनों को, इन कामों के लिए दसकों तक इंतजार करना पड़ा। लोग यह बाते भूलते नहीं हैं, कॉंग्रेस के लोग समझ लें, यह मेरे आदिवासी भाई बैन समय आने पर हिसाब चुकता कर देते और पक्का चुकता करते हैं। जन्ता ने कॉंग्रेस को जो जवाब अब तक दिया है, वो तो भी ब्याज का जवाब है, कॉंग्रेस का पूरा हिसाब तो भी बाकी है।